तो आज हम fastener के बारे में पढ़ेंगे और ये ज़्यादा वीडियो ये लंबा भी नहीं होगा, है ना। तो एक बहुत ही सुंदर सी लाइन है कि क्या आप पेड़ पौधों के बिना इस वर्ल्ड को इमेजिन कर सकते हो? नहीं ना। ठीक उसी तरह fastener के बिना आप जो इंजीनियरिंग वर्ल्ड है उसको इमेजिन नहीं कर सकते। चाहे कोई भी ब्रांच हो, कोई सा भी device हो, उसमें आपको fastener दिख ही जाएगा और बिना fastener के वो device आपकी पॉसिबल ही नहीं है। तो ये बहुत ही सुंदर लाइन है fastener के विषय में कि इंजीनियरिंग वर्ल्ड को इमेजिन करना इम्पॉसिबल हो जाएगा fastener के बिना। क्योंकि fastener क्या होते हैं, इसकी डिफिनेशन को आप देखिए, ये एक तरह के मशीन एलिमेंट है, एक तरह का device है जो दो या दो से अधिक मटेरियल्स को, ऑब्जेक्ट्स को जोड़ने के काम में आता है। अगर वे ज्वाइन ही नहीं हो पाएंगे तो हम कोई device बनाएंगे कैसे, है ना। एक इसे एक एग्जांपल से और समझिए। जैसे आप चापाकल देखते होंगे तो चापाकल का क्या क्या होता है, पानी निकालता है, हम लोग पानी पीते हैं। तो उसमें अलग अलग तरह के पार्ट्स होते हैं, आपका हैंडल होता है, हेड होता है, पाइप होता है, अलग तरह के पार्ट्स में होते हैं। तो वे एक दूसरे से ज्वाइन होते हैं और ज्वाइन होने की वजह से ही वे पानी निकालते हैं, हम लोग पीते हैं। तो वे उसमें ज्वाइन किस वजह से होते हैं, nut और bolt से। अगर उसमें nut और bolt ही ना हो तो क्या वे ज्वाइन हो पाएंगे? नहीं ना। तो यहाँ पर जो nut और bolt है वो एक fastener की तरह है, है ना, वह fastener की तरह है जो ज्वाइन कर रहा है। इस वजह से हमारा जो एक तरह का चापाकल क्या है, एक तरह का device हो गया, वो पॉसिबल हो पा रहा है। तो अलग तरह के हमारे पास fastener अवेलेबल हैं जिससे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। है आपके पास nut और bolt, इसे तो आपको हमेशा देखते होंगे, ये चापाकल में होता है, मशीन को मस आपने कई तरह के मशीन देखे होंगे उसमें भी ये होता है। तो ये बहुत कॉमन है ये nut और bolt, ये भी एक तरह का fastener ही है। दूसरा है आपके पास वाशर, वाशर भी आप देखते होंगे, ये भी एक तरह का fastener ही है। रिवेट्स, रिवेट्स का काम क्या होता है, दो या दो से अधिक प्लेट्स को ये जोड़ता है। रिवेट्स के बारे में मैंने वीडियो ही बनाया है, अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो आप उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उसको देख सकते हैं। मैंने रिवेट्स के अलग अलग टाइप्स होते हैं उसके बारे में बात की है और रिवेट्स किस तरह से मटेरियल्स को ज्वाइन करते हैं, प्लेट्स को ज्वाइन करते हैं, उसके बारे में मैंने बात की है, है ना। उसके अलावा भी है जैसे आपका पिन हो गया, ये पिन जो है ना आप देखते होंगे पंखा जो हमारा होता है सीलिंग फैन, उसमें जो nut और bolt लगे होते हैं उसमें लगाया रहता है क्या, क्योंकि nut स्लिप जब करे तो ये बाहर ना निकले और कोई एक्सीडेंट ना हो, तो ये nut, ये जो पिन है आपको पंखे में मिल जाएगा। और एक, एक दूसरा है आपके पास cotter pin, ये जो cotter pin है आपको कट्टर ज्वाइंट मिलता है। ये आपको मिलेगा जो ट्रैक्टर होते हैं, ट्रैक्टर के पीछे जो लगी होती है बोगी, बोगी जिसे टेलर बोलते हैं हम, तो टेलर को जब शाफ्ट से जोड़ा जाता है तो ये पिन को बीच में लगा दिया जाता है, तो ये आपका cotter pin की तरह होता है।
उसके अलावा भी होता है आपके पास स्नैप रिंग्स होते हैं, इसको भी आपने देखा होगा, ये मोटरसाइकिल में ज़्यादातर यूज होते हैं, ऑटोमोबाइल्स में ये ज़्यादातर यूज किए जाते हैं। इसके बाद है आपका एंचोर्स, ये भी आपका मशीन और ऑटोमोबाइल में ज़्यादातर देखने को मिलते हैं, है ना। उसके बाद आपका स्क्रू हो गया, स्क्रू तो बहुत कॉमन है, इसे आप घरों में भी देखते होंगे। तो ये है आपके fastener. और भी तरह के fastener होते हैं, है ना। तो मैंने आप इस मेरा मकसद केवल इतना था कि आपको बताना कि fastener होते क्या हैं, है ना। तो इतने चीज़ें होती हैं fastener में कि अलग-अलग तरह के fastener है, क्लासिफिकेशन उनका बहुत बड़ा है, है ना। तो इनका एक ही काम होता है, ज्वाइन करते हैं दो या दो से अधिक मटेरियल्स को, प्लेट्स को, ऑब्जेक्ट्स को एक साथ। ये कॉमन काम होता है हर एक fastener का। अब हम थोड़ा टेक्निकली और थ्योरेटिकली समझ लेते हैं कि fastener होते क्या हैं। तो fastener की डिफिनीशन देखिए, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। fastener एक मशीन एलिमेंट है, एक device है एक तरह का, जो दो या दो से अधिक प्लेट्स को, मेटल्स को और मटेरियल्स को, ऑब्जेक्ट्स को, है ना, जोड़ने के काम में आता है। और इसके और fastener को दो और नाम से जानते हैं, वो है जॉइंट्स और एक है fastening. इसमें भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, तीनों एक ही चीज़ है, है ना। fastener को दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, एक होता है आपका Permanent fastening और दूसरा होता है आपका temporary fastening. Permanent fastening, fastening में क्या होता है आपका, इसमें जब मटेरियल्स को एक साथ जोड़ा जाता है ना, तो उन मटेरियल्स को अलग-अलग तो हटाना यानी कि डिसएम्बल करना मुश्किल हो जाता है। इसके लिए आपको पहले मटेरियल्स को जो आपने fastening की है उसको पहले तोड़ना पड़ेगा, और उसको जब तोड़ेंगे तो आपको जो मटेरियल है ना वो भी डैमेज हो जाता है। तो Permanent fastening वो है जिसमें आप जब उसको डिसेंबल करिएगा तो ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। इसके लिए आपको नुकसान थोड़ा उठाना पड़ेगा, आपको तो जो fastening है उसको तो तोड़ना ही पड़ेगा, साथ ही आपका मटेरियल भी टूट जाएगा। जिसमें आपका आता है वेल्डिंग जॉइंट जो, जो होते हैं वे आपके Permanent fastening में आते हैं। जो आपका rivet joint होते हैं, सोल्डिंग जो आप करते हैं वो आपके Permanent fastening में आ जाते हैं। आप खुद सोचिए, आपने वेल्डिंग कर दिया है, दो चीज़ है, दो मेटल का टुकड़ा है, उसको आपने वेल्ड कर दिया है। अब, अब उन दोनों मेटल के टुकड़ों को आपको अलग करना है तो पहले आपको जो वेल्डिंग किया उसको तोड़ना पड़ेगा, और उसको तोड़ेंगे तो हो सकता है आपको जो मटेरियल है वो भी टूट जाए। तो ये होते हैं Permanent fastening. Temporary fastening में क्या होता है, ऐसा कुछ नहीं होता नहीं है। अगर आप मटेरियल्स को जोड़ दिए हैं, आप चाहते हैं कि मैं इसको डिसेंबल करूं तो ये आसानी से डिसेंबल हो जाएंगे, आपको जो, जो fastener है उसको नुकसान नहीं पहुंचेगा और ना ही मटेरियल को नुकसान पहुंचेगा। इसके एग्जांपल है आपका nut और bolt, है ना, cotter pin, की, ये सब आपके Temporary fastening में आते हैं। की जो होता है ना, आपको समझ नहीं आ रहा होगा की कौन सा की, वो चाबी वाला की जो ताला खोलते हैं, नहीं वो की नहीं है ये, ये शाफ्ट के काम में आता है, शाफ्ट को जोड़ने के काम में आता है ये की, है ना। इसके बारे में मैं बात, बात करूंगा अगली वीडियो में या फिर जब मेरी वीडियो आएगी। तो ये की भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी आपका temporary fastening में आता है। तो इतनी सी छोटी सी वीडियो थी ये fastening के बारे में, ये क्या होते हैं, यानी क्लासिफिकेशन क्या है। और मेरा मकसद इतना था कि आपको बता देना कि ये fastening क्या होते हैं। कई बार हम जब पढ़ते हैं तो fastening वर्ड आ जाता है मशीन डिज़ाइन में, तो कन्फ्यूजन होता है fastener fastening मतलब क्या है ना, तो समझ नहीं आता कि कहना क्या चाह रहा है। और इसमें जो है आपका अलग अलग तरह की चीज़ें पढ़ाई जाती है, जैसे वेल्डिंग हो गया, की हो गया, आ, है ना, रिवेट है, उसके बारे में पढ़ाया जाता है। तो पहले में ये समझना जरूरी है fastener होते क्या हैं, उसके बाद इन जब चीज़ों को पढ़ते हैं हम थोड़ा सा हमारे लिए आसान हो जाता है, है ना। तो ये छोटी सी वीडियो थी, I hope आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Okay, thank you.